नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में बात करने वाले हैं GTL Infra stock के बारे में। सो गाइस, GTL Infra में आज काफ़ी शानदार तेज़ी नज़र आई है। लगातार जो रैली नज़र आई वो काफ़ी बड़ी नज़र आई है, जो दो रुपये अट्ठारह पैसे तक भी आज के सेशन के टॉप प्राइस नज़र आई है। अब इस तेज़ी के पीछे का दोस्तों रीज़न क्या होने वाला है वो चीज़ भी हम चर्चा करने वाले हैं। और साथ ही साथ दोस्तों इस स्टॉक को लेकर दोस्तों टेलीकॉम सेक्टर में क्या बड़ी अपडेट रहने वाली है, जो चीज़ें हमें जानने की सबसे इंपॉर्टेंट आवश्यकता रहने वाली है। तो इंपॉर्टेंट जानकारी रहेगी, पर उससे पहले बता दूं बाय शेयर के लिए कोई रिकमेंडेशन सजेशन नहीं रहने वाला। अब इस स्टॉक की जो क्लोजिंग रही है दो रुपये तेरह पैसे की क्लोजिंग रही है। इंट्राडे की ओपनिंग नजर आई दो रुपये दस पैसे के साथ और दो रुपये अट्ठारह पैसे तक सेशन में तेज़ी नजर आई। ऑल ओवर मार्केट पे आज दोस्तों जंप हमें एक अच्छी खासी देखने को इस स्टॉक के अंदर नजर आई। अब अगर हम बात करें पिछले पांच मार्केट सेशन के अंदर, तो पिछले पांच मार्केट सेशन के अंदर इस स्टॉक ने फिर से उतार चढ़ाव हमें दिखाई। लगातार दोस्तों उतार चढ़ाव इस लेवल पे नजर आए, क्योंकि दो रुपये तक गिरावट हमें मिली, पर रिटर्न्स जो रहे पॉजिटिव देखने को नजर आए। साढ़े पाँच प्रतिशत के आसपास पॉजिटिव रिटर्न अभी इस स्टॉक पे वापस हमें नजर आने वाले हैं। लास्ट एक महीने का अगर हम देखा डेटा, तो दोस्तों लास्ट एक महीने का जो डेटा है वो भी उतार चढ़ाव वाला रहा, पर वो भी एवरेज पॉजिटिव रिटर्न देखने को नज़र आ रहे हैं। पर कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट चीज़ अभी के टाइम इस स्टॉक पे जो देखने को मिल रही है कि दोस्तों का अगर प्री ओपन मार्केट का डेटा अगर इस स्टॉक का रीड अगर करें तो सबसे मेन चीज़ ये रहने वाली है कि भारतीय बाज़ारों पर दोस्तों आज वापस क्रेश आ चुकी है। ये चीज़ इंपॉर्टेंट रहने वाली है। इसी के साथ साथ यहाँ पे जो महत्वपूर्ण चीज़ देखने को मिली कि आज के काउंटर पर जो कारोबार हुआ है सात सौ सड़सठ लाख का, यानी कि सात करोड़ सड़सठ लाख का काउंटर पर वॉल्यूम रहा है, कारोबार हुआ है, जिसमें से दोस्तों उनचालीस पॉइंट इकतीस प्रतिशत की डिलीवरी होल्ड की गई है निवेशकों द्वारा। और इस स्टॉक में बाइंग ऑर्डर भी मिला है दोस्तों इकतीस लाख बीस हज़ार पाँच सौ चौंसठ शेयर का दो रुपये ग्यारह पैसे की प्राइस पे। काफ़ी अच्छी प्राइस का बाइंग भी देखने को नजर आई है। पर मेन चीज़ यहाँ पे देखने को मिल रही है कि दोस्तों इस स्टॉक का फ्री ओपन मार्केट का डेटा है। अब प्री ओपन मार्केट जो डेटा देखने को मिल रहा है उसमें यहाँ पे सबसे महत्वपूर्ण देखने को मिल रही है कि क्वांटिटी जो रहने वाली है बड़ी सेलिंग की तरफ वापस नजर आ रही है। उन्यासी लाख तीन हज़ार इकहत्तर शेयर की जो क्वांटिटी है वो यहाँ पे सेलिंग पे नज़र आने वाली है। उसी के साथ साथ अगर हम बाइंग की अगर हम चर्चा करें तो बाइंग का जो डेटा रहने वाला है वो यहाँ पे उनतीस लाख इकतालीस हज़ार नौ सौ बयासी शेयर का रहने वाला है। काफ़ी क्वांटिटी कम नज़र आई है क्योंकि ऑलमोस्ट यहाँ पे तीस लाख के आसपास की क्वांटिटी बाइंग पे नज़र आएगी, पर उसके तीन गुना जो है यहाँ पे सेलिंग पे देखने को नज़र आई है। तो डेटाबेस में कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा उतार चढ़ाव नज़र आई और डिफरेंस अगर यहाँ पे देखा जाए प्री ओपन मार्केट के ऊपर ही तो वो काफ़ी बड़ा देखने को मिल रहा है और यही महत्वपूर्ण चीज़ नज़र आ रही है। पर इसी के साथ साथ दोस्तों जिस प्रकार हम बात कर रहे थे टेलीकॉम सेक्टर के ऊपर कुछ महत्वपूर्ण अपडेट्स पर, और फिलहाल दोस्तों जिस प्रकार देखने को मिल रहा है दोस्तों यहाँ पे एटी इकोनॉमिक टाइम the economic time की तरफ से, तो यहाँ पे दोस्तों दूरसंचार विभाग विभिन्न मंत्रालय विभागों से दोस्तों 1100 मेगा हर्ट्ज स्पेक्ट्रम पुनः प्राप्त करने की योजना बना रहा है। अब इसमें होने वाला क्या है दोस्तों, मेन चीज़ अगर इस चीज़ का सार अगर हम क्लियर करें तो भारत के दूरसंचार क्षेत्र को एक बड़ा बढ़ावा मिलने वाला है, क्योंकि सरकार एयरवेज का एक बड़ा हिस्सा मुक्त करने की योजना बना रही है। इस स्पेक्ट्रम के दूरसंचार कंपनियों को नीलाम किया जाएगा और इस कदम का उद्देश्य फाइव जी को इसको बेहतर बनाना और सिक्स जी का मार्ग प्रशस्त करना, यानी कि स्टार्टिंग सिक्स जी की तरफ एक नए मार्ग की शुरुआत करना। और नीलामी से सरकार को दोस्तों पाँच लाख करोड़ से अधिक की आय हो सकती है और इससे तेज़ अधिक विश्वसनीय मोबाइल सेवाएं संभवित होने वाली है। ये अभी इस चीज़ का मुख्य सार यहाँ पे जो है, मुख्य जो पॉइंट है वो यहाँ पे निकल के आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे मेन चीज़ ये है कि डीओटी दूरसंचार विभाग द्वारा दोस्तों विभिन्न मंत्रालय विभागों से 1100 मेगा हर्ट्ज से अधिक स्पेक्ट्रम को फिर से तैयार करने, जिसमें इस्तेमाल किया करने वाले इसमें फाइव जी और सिक्स जी सेवाओं को दूरसंचार ऑपरेटर को फिर से आवंटित करने की महत्वाकांक्षा यहाँ पे होने वाली है और सरकारी खजाने से पाँच लाख करोड़ रुपए से अधिक की राशि आने वाली है। ये चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट निकल के आई है, क्योंकि दोस्तों दस बैंड में स्पेक्ट्रम की पहचान की है जिसे आने वाले कुछ वर्षों में मुक्त किया जाएगा। दूरसंचार ऑपरेटरों की नीलामी रखना जाएगा, यानी कि रखा जाने वाली स्पेक्ट्रम की नीलामी फिर से होने वाली है। तो कहीं ना कहीं इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनियों की वैल्यू फिर से बढ़ती हुई नज़र आ सकती है और आने वाले टाइम में कहीं ना कहीं अच्छे प्रोजेक्ट्स इनको अगर इश्यू हो जाते हैं तो अच्छी जो प्राइस है वो इन स्टॉक में देखने को मिल सकती है, क्योंकि अब लगातार जो उतार चढ़ाव थे वो हमें नज़र आएंगे और अगर उतार चढ़ाव अगर देखने को मिलते हैं तो हमें उतार चढ़ाव के साथ साथ एक जो पॉजिटिव तेज़ी है इस टेलीकॉम सेक्टर में एक अच्छी ग्रोथ जो है वो हमें फिर से नज़र आ सकती है और ये चीज़ इंपॉर्टेंट यहाँ पे रहने वाली है। फिलहाल उम्मीद करूँगा जानकारी आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आई वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नहीं हो दोस्तों चैनल को जो सब्सक्राइब कर देना और जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर से कर देना। फिलहाल इंपॉर्टेंट सलाह ये रहने वाली है, बाई सेल के लिए कोई सजेशन कोई रिकमेंडेशन नहीं रहने वाली, जानकारी ओनली एजुकेशन पर्पज़ के लिए रहने वाली है। इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह जरूर ले या खुद की पर्सनल डीप रिसर्च जरूर से कर ले। Thanks for watching this my video. जय श्री कृष्णा।